जय श्रीराधाकृष्ण भगवान जी की, जय श्री गौरी शंकर भगवान जी की, जय श्रावण_मास_महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत करते हैं। आज हम आपको श्रावण_मास_महात्म्य के छठे अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। श्रावण मास के इस पावन समय में भगवान शिव की भक्ति करने से भगवान की कृपा मिलती है, मनोकामनाएं पूरी होती हैं, दुख दूर होते हैं। मनुष्य जो कुछ इच्छा करता है भगवान की कृपा से वो पूर्ण हो जाती है। लेकिन श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति करनी चाहिए और श्रावण मास में श्रावण मास की कथाओं को सुनना बहुत ज़्यादा शुभ कर्म माना जाता है, मंगलकारी कहा जाता है। तो श्रावण_मास_महात्म्य के छठे अध्याय की कथा इस प्रकार है। सनत कुमार जी ने भगवान शिव से कहा है कि हे प्रभु, मैंने हर्ष का कारण रविवार के महात्म्य की कथा को सुना। अब आप श्रावण मास के सोमवार के महात्म्य को कहें, उस कथा को सुनने की मेरी बड़ी इच्छा है। सनत कुमार जी के इन वचनों को सुनकर भगवान शिव शंकर जी महाराज सनत कुमार जी से कहने लगे हैं कि हे सनत कुमार जी, रवि मेरी आंख है, उनका श्रेष्ठ महात्म्य है। पार्वती के सहित क्या इस मेरे सोम नाम का महात्म्य का वर्णन हो सकेगा? मुझसे इसके महात्म्य का जो कुछ वर्णन हो सकेगा उसे आपसे कहता हूँ। चंद्रमा का सोम नाम है, ब्राह्मणों के सोम राजा हैं, यज्ञ साधन सोमलता का नाम है। इन नामों के कारण को एकाग्र होकर मुझसे सुनो, यह मेरा स्वरूप है, अतः सोम इसका नाम कहा गया है। हे विप्रवर, इसकी व्रत विधि सुनो। मैं विस्तार से आपसे कहता हूँ, बारह महीनों में सोमवार का व्रत करना उत्तम है। यदि बारह महीनों में व्रत करने की सामर्थ्य ना हो तो श्रावण मास के सोमवार के व्रत अवश्य रखने चाहिए। इस मास में सोमवार का व्रत रखने मात्र से एक वर्ष तक के व्रत करने का फल मनुष्य को प्राप्त हो जाता है। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष प्रथम सोमवार दिन में सोमवार के व्रत का संकल्प करें। सोमवार का व्रत करूंगा, इस व्रत से भगवान शिव शंकर जी मुझ पर प्रसन्न हो, ऐसे भगवान से प्रार्थना करें। इस तरह से चारों सोमवार के दिन या पांचों सोमवार के दिन संकल्प करें। यदि श्रावण मास में पांच सोमवार हो जाएं तो पांचों ही सोमवार के दिन संकल्प करके शाम को भगवान शिव का अर्चन करें। सायंकाल में भगवान श्री शिव जी की षोडशोपचार से पूजा करें और एकाग्र मन से भगवान शिव की कथा का श्रवण करें। मैं इस सोमवार व्रत विधि को आपसे कहता हूँ, आप इसे श्रद्धा भावना से सुनें। श्रावण मास के पहले सोमवार को उत्तम व्रत नियम को ग्रहण करें। अच्छी प्रकार नहा धोकर शुद्ध होकर सफेद वस्त्र ग्रहण करके काम, क्रोध, अहंकार, द्वेष, चुगलखोरी आदि का त्याग करें।
मालती, मल्लिका आदि सफेद पुष्प तथा नाना प्रकार के पुष्प और अभीष्ट उपचारों से मूल मंत्र नमः शिवाय या त्र्यंबक मंत्र से अर्चन करें। भगवान श्री शिव शंकर जी महाराज का ध्यान करें। उग्र उग्रनाथ भव शशि मोली का ध्यान करता हूँ ऐसा कहें। रुद्र नीलकंठ शिव भवहारी का ध्यान करता हूँ। इस प्रकार देवेश का मनोहर उपचारों से अर्चन करें तथा अपने घर के वित्त के अनुसार इस व्रत को जो करता है उसके पुण्य फल को सुनो। सोमवार के दिन पार्वती जी के सहित भगवान शिव का जो अर्चन करते हैं वे प्राणी पुनरावर्ती से रहित दुर्लभ लोक को प्राप्त कर लेते हैं। इस मास में नक्त व्रत के पुण्य को संक्षेप मात्र से कहता हूँ। देव तथा दानवों से सात जन्म के अभेद्य जो पाप हैं वे सब नक्त भोजन से नष्ट होते हैं, इसमें कोई भी संशय नहीं है। इस उत्तम व्रत को उपवास द्वारा करे। पुत्र की इच्छा वाला पुत्र प्राप्त कर लेता है, धन की इच्छा वाला इस व्रत से धन प्राप्त कर लेता है। प्राणी जिस वस्तु की इच्छा कर लेता है उसे वह फल प्राप्त हो जाता है। इस लोक में बहुत समय तक रहकर अपने इष्ट भोग पदार्थ को भोग अंत समय में उत्तम विमान द्वारा रुद्र लोक में जाकर पूजित होता है। मन, धन और जीवन को चलायमान जानकर प्रयत्न पूर्वक व्रत उद्यापन करें। धन की कृपणता को छोड़कर, धन की शठता को छोड़कर शक्ति के अनुसार चांदी के वृषभ पर स्थित उमा महेश्वर की प्रतिमा बनवावें। सुंदर लिंगतोभद्र मंडल बनाकर उस पर घट की स्थापना करें। दो सफेद वस्त्र से ढके घड़े के ऊपर तांबे या बांस का पात्र रखकर उसके ऊपर पार्वती जी के सहित भगवान शिव जी की प्रतिमा रखें। श्रुति स्मृति और पुराणिक मंत्रों से भगवान शिव का अर्चन करें। पुष्प का मंडप बनाकर उसके ऊपर एक रमणीक चंदवा बांध देवें। रात के समय गीत तथा वाद्य शब्द द्वारा जागरण करें। अपने गृह सूत्र विधान द्वारा बुद्धिमान अग्नि का स्थापन करें। शर्व भवनाश आदि एकादश नाम से होम करें। पलाश की लकड़ी से 108 आहुति देवें। यव बृहतिल आदि द्वारा आप्यायस्व इस मंत्र से, त्र्यंबक मंत्र से, बिल्व पत्र का या षडक्षर मंत्र से हवन करें। पूर्णाहुति कर्म कर स्विष्टकृत आदि आहुति करें। आचार्य का पूजन अर्चन कर गौ आचार्य को देवें। रमणीय ग्यारह ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उन ब्राह्मणों को एकादशी घड़ा बांस के पात्र सहित देकर पूजन करें। प्रधान देव तथा देव पर चढ़ी सामग्री आचार्य को दे देवें। प्रार्थना करें कि मेरा व्रत पूर्ण हो, इस व्रत से भगवान शिव मुझ पर प्रसन्न हो। इसके पश्चात प्रसन्नता पूर्वक सब बंधु बांधवों के सहित भोजन करें। हे सनत कुमार जी, जो इस विधान द्वारा इस व्रत को करता है, वह जो कुछ इच्छा करता है वह सब कुछ प्राप्त कर लेता है। कोई भी ऐसी वस्तु तीनों लोकों में नहीं है जो इस व्रत से प्राप्त नहीं हो सकती। मेरा जो भक्त इस व्रत को करता है उसकी सभी मनोकामनाओं को मैं पूर्ण कर देता हूँ। जीवन में उसे सभी तरह के सुख प्राप्त होते हैं, उसके सभी दुख दूर हो जाते हैं। वो सुख शांति आनंद को प्राप्त करता है और जीवन के अंत समय में वह शिवलोक में जाकर पूजित हो जाता है। तो इस प्रकार भगवान शिव शंकर जी महाराज ने सनत कुमार जी से श्रावण मास महात्म्य के छठे अध्याय की कथा को सुनाया है। भगवान शिव शंकर जी ने इस अध्याय की कथा में सोमवार व्रत की विधि को बताया है और साथ में भगवान ने स्पष्ट कहा है कि जो भक्त श्रावण मास में सोमवार का व्रत रखते हैं उन्हें वर्ष भर के सभी सोमवार के व्रत रखने का पुण्य फल प्राप्त हो जाता है। इस कारण श्रावण मास में विशेष रूप से सभी को सोमवार के व्रत अवश्य रखने चाहिए ताकि भगवान की कृपा को प्राप्त किया जा सके। तो इस कथा का यहीं पर विश्राम होता है। अगले भाग में आप आगे की कथा को सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की श्रावण मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।